झुंझुनू में एक बार फिर किसान महासभा सड़कों पर उतरने को तैयार है। देश में भूमि अधिग्रहण कानून के नाम पर लूट बंद करने, किसानों का कर्जा माफ करने तथा स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू कराने की मांग करेंगे। देशव्यापी आह्वान पर देश के सभी जिला मुख्यालयों पर किसानों ने धरना देकर प्रदर्शन किया और प्रधानमंत्री के नाम कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा और इसी के साथ झुंझुनू में कलेक्ट्रेट में धरना दिया और नारेबाजी भी की गई। किसान नेता रामचंद्र कुलहरी ने अपने संबोधन में प्रदेश और देश की सरकार पर निशाना साधा।
अखिल भारतीय किसान महासभा की तरफ से आज राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम के तहत यहाँ झुंझुनू जिला कलेक्ट्रेट के सामने धरना दिया जा रहा है। ये धरना एक तरफ कर्जा माफी के सवाल को लेकर के और दूसरा जो डिमांड है वो जो भूमि अधिग्रहण की कार्रवाई पूरे देश भर में बंद करने, भूमि संरक्षण कानून बनाने और एम एस स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू करने की बात। इन तीन मुद्दों को लेकर के आज ये राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम है और ये धरना आज पूरे देश भर में सरकार को चेतावनी देने के लिए है। अगर इस पर कार्रवाई नहीं हुई तो पूरे देश भर में किसानों का जबरदस्त आंदोलन चलेगा।
चूरू के गांव बालरासर में सदर और कोतवाली थाना पुलिस ने कार्रवाई करते हुए अवैध रूप से संचालित शराब के ठेके को सीज किया और बड़ी मात्रा में शराब जब्त की। ग्रामीणों ने बताया कि गांव में चल रहे शराब के ठेके की शिकायत कई बार आबकारी विभाग को की गई, लेकिन शिकायतों के बाद भी जब आबकारी विभाग ने कार्रवाई नहीं की तो ग्रामीणों में रोष व्याप्त हो गया। ऐसे में अवैध शराब के ठेके का विरोध करते हुए ग्रामीणों ने उग्र प्रदर्शन कर दिया, जिसकी सूचना पर कोतवाली और सदर थाना पुलिस मौके पर पहुंची, जिसने ग्रामीणों के आक्रोश को देखते हुए तुरंत कार्रवाई करते हुए अवैध शराब का ठेका सीज कर दिया और शराब जब्त की। गौरतलब है कि जिस तरह एक के बाद एक अवैध बार और शराब ठेकों पर आबकारी विभाग के बजाय पुलिस द्वारा कार्रवाई हो रही है, उससे आबकारी विभाग की शराब माफियाओं से मिलीभगत भावना से इनकार नहीं किया जा सकता।
श्रीगंगानगर के अनूपगढ़ के वार्ड नंबर चार में नवनिर्मित नाली पंद्रह दिन में ही टूट गई, जिससे स्थानीय लोगों में ठेकेदार के प्रति आक्रोश व्याप्त है। वहीं इसकी सूचना स्थानीय लोगों ने पुलिस प्रशासन को दी, जिसके बाद मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने ठेकेदार को बुलाकर इस बारे में जानकारी मांगी, लेकिन ठेकेदार ने पानी का छिड़काव नहीं होने के कारण नाली टूटने की बात कहकर पल्ला झाड़ लिया। लेकिन जब ये बात मीडिया तक पहुंची तो ठेकेदार ने फिर से नाली का निर्माण शुरू करवाया।
ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਇਹਦੇ ਨਿਰਮਾਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਟੀਆ ਸਮੱਗਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਸਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪੁਰਾਣਾ ਲੱਗਿਆ, ਸੀਮੈਂਟ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਰਿਜ਼ਲਟ ਇਹ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ 15 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪੁਲੀ ਟੁੱਟ ਗਈ। ਕੋਈ ਟਰਾਲੀ ਟੱਪੀ ਸੀ, ਹਲਕੀ ਵਜਨ ਦੀ ਸੀ, ਟੁੱਟ ਗਈ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਰਾਤ ਨੂੰ ਟੁੱਟਦੀ, ਇੱਥੇ ਖੱਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਹਾਦਸਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਪੁਲੀ ਬਣ ਰਹੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੀ, ਮਿਸਤਰੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਕਵੈਸਟ ਕੀਤੀ ਕਿ ਵਧੀਆ ਮਾਲ ਲਾਇਓ, ਵਧੀਆ ਬਣਾਇਓ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਠੇਕੇਦਾਰ ਤੋਂ ਮਿਲਿਆ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਦੋਂ ਪੁਲੀ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਿਰਮਾਣ ਹੋਇਆ, ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਏਐਨ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਆਇਆ, ਨਾ ਕੋਈ ਜੇਐਨ ਸਾਹਿਬ ਆਇਆ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਘਟੀਆ ਸਮਾਨ ਲਾ ਕੇ ਪੁਲੀ ਤਿਆਰ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਨਤੀਜਨ ਆਹ ਹੋਇਆ ਕਿ 15 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਪੁਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ।
सीकर के श्री माधोपुर कस्बे के निकटवर्ती गांव कल्याणपुरा में तेजाजी महाराज की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर कलश यात्रा निकाली गई। कलश यात्रा गाजे बाजे के साथ निकाली गई। कलश यात्रा का जगह जगह पर लोगों ने पुष्प वर्षा कर स्वागत किया। इस दौरान महिलाओं ने भजन कीर्तन किए। इस मौके पर बड़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री शहरी जन कल्याण शिविर लगाने के लिए सभी नगर निकायों को आदेश जारी किए हैं। इन आदेशों के तहत मकराना नगर परिषद में भी शिविर का आगाज किया गया है। शिविर नगर परिषद के वार्ड संख्या एक व पैराफेरी क्षेत्र बोरावड़ के लिए लगाया गया। इस दौरान शिविर में केवल औपचारिकता ही नजर आई। शिविर का समय सुबह 10 बजे शुरू होने का था, लेकिन नगर परिषद के पंडाल में 12 बजे तक सफाई कर्मी तैयारियां करते नजर आए। 12 बजे तक आने वाले सभी आवेदनकर्ताओं को बैरंग ही लौटना पड़ा। आयुक्त प्रकाश डूडी अपने चैम्बर में ही बैठकर फरियादियों की फरियाद सुनते हुए दिखाई दिए। वहीं पूर्व पार्षद फिरोज आलम ने आरोप लगाया कि सरकार की इस योजना को अधिकारी हल्के में ले रहे हैं।
बूंदी में मुख्यमंत्री शहरी जन कल्याण अभियान के तहत शिविरों का आयोजन किया। नगर परिषद परिसर में विधायक अशोक डोगरा और नगर परिषद सभापति महावीर मोदी की उपस्थिति में जिला कलेक्टर शिवांगी स्वर्णकार ने फीता काटकर शुभारंभ किया। इस दौरान जिला कलेक्टर ने विधायक अशोक डोगरा के साथ शिविर में किए जाने वाले कार्यों के लिए नगर परिषद के विभिन्न अनुभागों द्वारा लगाए गए स्टॉलों का अवलोकन किया और कार्मिकों से किए जाने वाले कार्यों के बारे में जानकारी ली। इस दौरान विधायक अशोक डोगरा ने कहा कि शिविरों में 17 अक्टूबर 1999 से पूर्व सवाई चक एवं कृषि भूमि पर बने मकानों के पट्टे शिविर के माध्यम से जारी कर आमजन को राहत प्रदान की जाएगी। बुद्ध पूर्णिमा पर पर्वतीय पर्यटन स्थल माउंट आबू में जिले समेत आसपास की संस्कृति जीवंत हो उठी। हिल स्टेशन पर बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर प्रतिवर्ष भरने वाले इस मेले में हजारों की संख्या में जिले के आदिवासी अंचलों से लोग परंपराओं के चलते पहुँचते हैं। वहीं वर्ष भर में आदिवासी समुदाय अपने परिवार में होने वाली बुजुर्ग मृत्यु के बाद अस्थियों के विसर्जन करने नक्की झील में इसी दिन आते हैं, जहां पर स्नान कर अस्थियों के विसर्जन करने के बाद में माउंट आबू में ही देर शाम तक नाचते गाते हैं। इतना ही नहीं, आदिवासी युवक अपने जीवन साथी का चुनाव कर मेले में से ही उसे भाग कर ले जाते हैं और अलग स्थान पर जीवन यापन भी करते हैं। मेले में क्षेत्रीय विधायक समा राम और रेवदर विधायक जगसी राम ने शिरकत की और अपने समुदाय के लोगों से मेल मिलाप कर व्यस्तताओं का जायजा लिया। करौली में प्रदेश की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के तीन दिवसीय संभावित दौरे को लेकर शहर की सूरत बदल गई है। शहर के मुख्य मार्गों पर रंग रोगन के साथ ही सफाई व्यवस्था दुरुस्त की जा रही है। पिछले कई समय से बंद पड़ी रोड लाइटों को बदला जा रहा है। वहीं कलेक्टर परिसर में भी बंद पंखों की रिपेयरिंग की जा रही है। झुंझुनू क्षेत्र में सड़कों की बदहाली को लेकर आमजन में रोष है। ऐसे में बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है। शहर के कई संगठनों की ओर से सड़कों की खराब हालत पर गुहार लगाई जा रही है। लोगों का कहना है कि क्षतिग्रस्त सड़कों की वजह से जगह-जगह गड्ढे बन चुके हैं। ऐसे में कई सड़क हादसे हो गए हैं। बारिश के मौसम में यहां पर पानी भी भर जाता है। इससे लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। शहर के कई संगठनों ने आंदोलन तक की चेतावनी भी कर दी है।
गंगानगर के रायसिंह नगर में भीषण गर्मी के चलते लोगों का हाल बेहाल है। वहीं बुधवार का दिन लोगों के लिए कुछ राहत भरा जरूर रहा। दोपहर में अंधड़ के बाद हल्की बारिश हुई। वहीं बारिश के साथ बेर के आकार के ओले भी गिरे, जिससे मौसम कुछ खुशनुमा सा हो गया। बारिश होने से मौसम ने करवट बदली। ऐसे में लोगों को गर्मी से कुछ राहत मिली। सूरजगढ़ नगरपालिका क्षेत्र में कीड़िया धर्मशाला में प्रशासन शहरों के संग अभियान का आयोजन किया गया, लेकिन समय सीमा के ढाई घंटे बाद भी अधिकारी और पालिका चेयरमैन सहित पार्षदगण शिविर से लापता रहे। इस दौरान सैकड़ों ग्रामीण शिविर में मौजूद खाली कुर्सियों को देखकर वापस लौट गए। आपको बता दें कि वार्ड एक, दो व बारह के लिए आयोजित शिविर में पालिका अधिशासी अधिकारी पीएल जाट ढाई घंटे लेट पहुंचे, जबकि इन वार्डों के पार्षद शिविर में पहुंच ही नहीं पाए। नागौर के परबतसर में शहरी जन कल्याण योजना शिविर का शुभारंभ किया गया। एसडीएम राजेंद्र सिंह चंद्रावत व पालिका अध्यक्ष रुचि बोहरा ने इसका शुभारंभ किया। शिविर प्रभारी अधिशासी अधिकारी महेंद्र सिंह चारण ने बताया, शिविर में 10 व 11 मई को वार्ड नंबर 1 व 2 के लिए शहरी क्षेत्र में भी पट्टा वितरण का कार्य किया जाएगा। झुंझुनू जिले में शिक्षा के नवाचारों को जानने और समझने के लिए प्रदेश भर के शिक्षकों का आना शुरू हो गया है। शिक्षा विभाग और रमसा की ओर से प्रदेश स्तरीय प्रशिक्षण कार्यक्रम रखा गया है, जिसमें प्रदेश भर के शिक्षकों को चार दिनों तक सरकारी स्कूल में क्वालिटी एजुकेशन देने और सरकारी स्कूलों के प्रति अभिभावकों का विश्वास बनाने के लिए शिविर रखे गए हैं। साथ ही नामांकन में वृद्धि करने, स्कूल मैनेजमेंट के तहत एसएमसी की भागीदारी बढ़ाने और पब्लिक का जुड़ाव स्कूलों से करने पर चर्चा हुई, जिससे Rajasthan सरकार शिक्षा विभाग का लक्ष्य पूरा कर सके। समापन पर पहुंचे जिला कलेक्टर दिनेश कुमार यादव ने बताया कि शिक्षा के क्षेत्र में किए गए कार्यों और नवाचारों के बलबूते पर आज पूरे देश में झुंझुनू का नाम हुआ है, जिसे बरकरार ही नहीं बल्कि और ऊंचा ले जाया जाएगा। इस कार्यशाला के समापन डीईओ सेकेंडरी और एलिमेंट्री सहित विभाग के अन्य अधिकारी मौजूद रहे।
जालोर के सायला कस्बे में पंचायत समिति की साधारण सभा की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक प्रधान जबर सिंह की अध्यक्षता में आयोजित हुई। बैठक के प्रारंभ में विकास अधिकारी छोगाराम बिश्नोई ने गत बैठक की कार्रवाई का पठन किया। बैठक में पानी, बिजली सहित कई मुद्दों पर चर्चा की गई। जनप्रतिनिधियों ने अपने क्षेत्र की समस्याएं सदन में रखी, जिस पर प्रधान ने समस्याओं के जल्द निस्तारण का आश्वासन भी दिया। बैठक में विधायक व प्रशासनिक अधिकारी नहीं आने पर सरपंच संघ के जिलाध्यक्ष वरद सिंह ने नाराजगी जताई। इस दौरान क्षेत्र के सरपंच, पंचायत समिति सदस्य व जिला परिषद सदस्य बैठक में मौजूद रहे। भरतपुर में सैनी समाज का सामूहिक विवाह सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस अवसर पर सैनी समाज के 50 जोड़ों का सामूहिक विवाह हुआ। इस दौरान सैनी समाज के लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। सैनी समाज की ओर से सभी 50 दूल्हों की बारात एक साथ शहर के कई हिस्सों से निकाली गई। अजमेर के नसीराबाद के निकट लोहरवाड़ा गांव में रैगर समाज के वैवाहिक सम्मेलन का आयोजन हुआ। इसमें 16 जोड़े वैवाहिक बंधन में बंधे। इस अवसर पर सरपंच गोवर्धन सिंह राठौड़, रैगर समाज के जिलाध्यक्ष बाबूलाल सिंघारिया एवं पूर्व विधायक केकड़ी ने 9 जोड़ों को आशीर्वाद दिया। रैगर समाज रामसर कमेटी ने सरपंच व पूर्व विधायक सिंघारिया को स्मृति चिन्ह देकर सम्मानित किया। सवाई माधोपुर जिले के मलारना डूंगर उपखंड मुख्यालय के इंदिरा कॉलोनी खटीक मोहल्लों में पेयजल संकट हो रहा है। भीषण गर्मी में पानी की समस्या से परेशान सैकड़ों महिलाओं ने तहसीलदार गौरीशंकर शर्मा को ज्ञापन सौंपकर समस्या समाधान की मांग की है। महिलाओं ने तहसीलदार को बताया कि बूस्टिंग लाइन में अवैध कनेक्शन के चलते वैध कनेक्शन धारियों को पानी नहीं मिल पा रहा है, जिससे महिलाएं दूर दराज हैंडपंपों से पानी लाकर प्यास बुझा रही हैं।
भरतपुर में केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान घना में वन्यजीव गणना बुधवार को प्रारंभ हुई। ये गणना गुरुवार को सुबह आठ बजे तक पूरी होगी। वन्यजीव गणना में नेचर गाइड, रिक्शा चालक और घना स्टाफ की मदद ली जा रही है। गणना की वजह से 10 मई को सुबह से गुरुवार सुबह 10 बजे तक पर्यटकों के लिए घना में प्रवेश बंद रहेगा। घना के वन्यजीव रेंजर महेश शर्मा ने बताया कि गणना का प्रशिक्षण 25 नेचर गाइड, 44 रिक्शा चालक और घना के स्टाफ को दिया गया। उन्हें गणना करने का तरीका, सावधानियों के बारे में भी समझाया गया। गणना के लिए मचान बनाकर पैंथर और अन्य वन्य जीवों पर नजर रखी गई। राजधानी के सांभर लेक में गुरु शुक्राचार्य की पुत्री और यादव वंश के राजा ययाति की धर्मपत्नी देवयानी के नाम से महाभारत कालीन पौराणिक तीर्थस्थल एवं सरोवर पर बुद्ध पूर्णिमा के मौके पर हर वर्ष की भांति मेले का आयोजन किया जा रहा है। सरोवर में काफी दिनों बाद पर्याप्त मात्रा में पानी होने के चलते आसपास के गांव और कस्बों के लोगों में स्नान करने की होड़ सी लगी रही। इस अवसर पर कई सामाजिक संगठनों ने सरोवर की परिक्रमा और मंदिरों में निःशुल्क भोजन प्रसादी की व्यवस्था भी की थी। राजधानी के फुलेरा में कोली समाज विकास समिति ने बुद्ध जयंती के मौके पर शोभा यात्रा निकाली, जिसे मुख्य अतिथि प्रेमचंद वर्मा और प्रताप सिंह सुनेरिया ने हरी झंडी दिखाकर ज्योतिबा फुले सर्किल से रवाना किया। शोभा यात्रा में बड़ी संख्या में स्थानीय लोगों ने हिस्सा लिया। वहीं मुख्य बाजार में शोभा यात्रा की जगह-जगह स्वागत किया गया।